बिहार सरकार ने शराबियों के अर्मानों पर शराब बंदी का बुल्डोजर तो चला दिया लेकिन इस कदम से क्या बिहार का भला हो पाया क्या शराब बंदी ने वागई बिहार के नशेडियों की जिंदगी बदल दी आज तक की खूफिया टीम जब इस सचाई को खंगालने निकली तो हमारी टीम को हैरत अंगेज सचाईयों का सामना करना पड़ा शराब की जगा नशे का इंजेक्शन शराब की जगा गांजे और चरस का नशा शराब की जगा वाइटनर निगलने लगे नौजवान बिहार में पहले शराब माफिया तो अब ड्रग माफिया का बोल बाला बिहार में ड्रग माफिया और नशे के काले कारोबार की जमीनी हकीकत खोचने निकली हमारी टीम ने बिहार के रकसॉल, सीता मढ़ी, मधुबनी और राजधानी पटना में कई जगा गई सिर्फ जगहें अलग थी, सच्चाई वही निकली चलिए आपको हम मिलवाते हैं पूरवी चमपारन जिले के रकसॉल के इस ड्रग माफिया से रकसॉल में नेपाल बॉर्डर से कुछ ही दूरी पर ड्रग माफिया सुबोध कुमार की सौफ ड्रिंक की दुकान है हमारी टीम ने सुबोध से गांजे की मांग की, सुबोध ने फौरण माल का सेंपल हमारे हाथ में पकड़ा दिया हमारे अंडरकवा रिपोर्टर ने डील शुरू की सुबोध ने इस ड्रग माफिया का धावा है कि ड्रग के कारोबार में दिल्ली से लेकर हर्याणा तक उसके नाम का सिक्का चलता है सुबोध ने हमारे रिपोर्टर को अपने रैकेट के बारे में भी बताया हुआ को यह रिप्र हो कि अधरिट टेल्ली लेकर जाना है जाने को अधरिव क्लो करके कित्रे दिन मी तुम अबलिवक आप्टर थाएज था यह यह उम पांकि कर बाच्ट ही लोग को पटा सेंके तरह पांच किन दोपिकों जाना लेकर शराब बंदी के बाद प्रशासन की सकती की हकीकत क्या है आप सुनेंगे तो बिहार के शासन की कलई आपके सामने खुल जाएगी रक्सौल के बाद हमारी टीम पहुंची सीता मढ़ी में यहां भी गाओ गाओ चौक चौक तक नशे का कारोबार फलता फूलता मिला सीता मढ़ी में नेपाल बॉर्डर से चंद कदम की दूरी पर भिट्टा मोड पर हमारी मुलाकात विजय चंद नाम के ड्रग तसकर से हुई भिट्टा मोड से लेकर सुरसंड चौक तक काली चरण का सिक्का चलता है तो वहीं पुपरी में प्यारे बाबा एक चाई की दुकान से ड्रग का कारोबार करता है पुपरी बस स्टैंड पर रंधीर कुमार नाम का ड्रग माफिया गाजा सप्लाई करता है हमारी टीम को वो खुद नशे में टुन मिला नशे की अवायत कारोबार में राजधानी पटना की कहानी भी कुछ अलग नहीं है पटना के बोरिंग रोड पर कृष्णा अपार्टमेंट के सामने वाली गली की पान की दुकान पर हमारी मुलाकात दिनेश से हुई कर दो पहर में दो बजे बिहार में गांजा 12,000 रुपए किलो से 20,000 रुपए किलो तक मिलता है बेहतर क्वालिटी के दाम में और उच्छाल रहता है नार्कोटिक्स कंट्रोल भ्यूरो के मताबिक साल 2015 में सिर्फ 12 किलो गांजा जब्द किया गया था ये आकड़ा 2016 में बढ़कर 342 किलो तक पहुँच गया इस साल तो शुरुवात के चार महीने में ही ये आकड़ा 7,000 किलो को पार कर चुका है चरस इस साल अब तक 12,000 किलो और अफीम 6,000 किलो जब्द की जा चुकी है जाहिर है जब से बिहार में शराब बंदी हुई गांजे का कारोबार दिन दुना राच चोगुनी दर से बढ़ गया स्पेशल इन्विस्टिगेटिव टीम आज तक